दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, हमारे सामने कई सारे Circuit board रखे हुए हैं। ये सारे automatic voltage stabilizer या फिर autocut voltage stabilizer में यूज होने वाले सर्किट हैं। इसमें कुछ सर्किट automatic voltage stabilizer में यूज होते हैं और कुछ एक सर्किट ऐसे हैं जो कि autocut या फिर manual voltage stabilizer में यूज होते हैं। तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इसमें से कौन सा सर्किट आप कितने वोल्ट के voltage stabilizer में यूज कर सकते हैं। तो फिर आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो पूरा देखें, वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं microcontroller सर्किट्स के बारे में। ये आपको जो सामने तीन सर्किट दिखाई पड़ रहा है ये सब microcontroller सर्किट है। इसमें से ये जो सर्किट है ये digital display के साथ में है, यानी ये डिस्प्ले इस सर्किट के साथ अटैच हो जाता है और इसमें सब कुछ रीडिंग लिख कर आती है, वोल्टेज लिख कर आते हैं, हाई वोल्टेज या लो वोल्टेज सब लिख कर आता है। और ये देखिए ये इसका Circuit board है। इसमें देखिए केवल एक ही पेसेट दे रखा है। सर्किट की सेटिंग के लिए, यानी जितने भी स्टेप्स होंगे कब सब इस पेसेट से सेट होंगे। और ये वाला जो पेसेट दे रखा है ये केवल मीटर की रीडिंग सेट करने के लिए है और बहुत अच्छा सर्किट है ये। इसमें हमें किसी ट्रिगर ट्रांसफार्मर की जरूरत नहीं पड़ती है। ये हमारा तीन ऑपरेटिंग रिले और एक timer रिले के लिए है। ये हम 90 वोल्ट से लेकर 290 वोल्ट के automatic voltage stabilizer में यूज कर सकते हैं और सारे स्टेप्स बहुत अच्छे आते हैं इसके। इसके अलावा फिर ये जो दूसरा सर्किट आप देख रहे हो ये एक microcontroller सर्किट है। ये भी 90 वोल्ट के voltage stabilizer के लिए, यानी ये भी 5 स्टेप सर्किट है। इसमें भी हाई कट, लो कट और timer सब कुछ दे रखा है। सेटिंग इसमें भी केवल एक ही पे सेट से सब हो जाती है, यानी जितने भी स्टेप्स हैं सब इसी पे सेट से सेट हो जाते हैं। इसमें हमें किसी तरह के किसी ट्रिगर ट्रांसफार्मर की जरूरत नहीं पड़ती है। और देखिए ये जो तीसरा सर्किट आ गया हमारा, ये भी microcontroller सर्किट है। इसकी खासियत यह है कि आप इसे सिंगल फेस और डबल फेस दोनों में यूज कर सकते हो। सिंगल फेस में आप इसे सिक्सटी या फिफ्टी वोल्ट के stabilizer में यूज कर सकते हो, सेवन स्टेप सर्किट है। और डबल फेस में आप इसे 90 वोल्ट से लेकर 440 वोल्ट के stabilizer में यूज कर सकते हो, या फिर 140 वोल्ट से लेकर 520 या 530 वोल्ट तक के stabilizer में आप इसे यूज कर सकते हो। बहुत अच्छे स्टेप्स आते हैं इसमें, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आती है। लगाना बहुत ही आसान है और इसमें भी किसी ट्रिगर ट्रांसफार्मर की जरूरत नहीं पड़ती है। एक ही पीस सेट से सारी सेटिंग्स इसकी हो जाती है। इसके अलावा अब हम बात करेंगे जो हमारे पुराने टाइप के सर्किट आया करते थे stabilizer में यूज होने के लिए। ये देखिए ये सर्किट है, ये 5 स्टेप सर्किट है। इसमें हमें तीन प्रीसेट दे रखे हैं सेटिंग करने के लिए, यानी हर स्टेप पे हमें अलग सेटिंग करना पड़ेगी। और इसमें हमें एक ट्रिगर ट्रांसफार्मर की जरूरत भी पड़ेगी। ये देखिए ट्रिगर ट्रांसफार्मर हमें इसमें लगाना पड़ता है। बाकी मेन ट्रांसफार्मर से हमें दो सप्लाई इसमें देना पड़ती है, जो कि microcontroller सर्किट में हमें केवल एक ही सप्लाई देना पड़ती है ट्रांसफार्मर से, बट इस तरह के सर्किट में हमें दो सप्लाई देना पड़ती है। और हमें जैसा कि आपको बताया कि तीन रिले होती हैं, तीन रिले को हमें अलग अलग सेट करना पड़ता है, जबकि microcontroller सर्किट में हम केवल एक ही रिले सेट करेंगे, हमारी सारी रिले खुद सेट हो जाती हैं। और इसमें किसी तरह का कोई हाई कट या फिर लो कट या timer नहीं होता है। अगर इसमें हमें हाई कट वगैरह, high cut timer low cut लगाना पड़ता है तो हम ये सर्किट यूज़ करते हैं। ये सर्किट केवल हाई कट और लो कट और timer के लिए है। इसमें देखिए अलग अलग पेसेट दे रखे होते हैं। ये पेसेट लो कट सेट करने के लिए होता है और ये वाला पेसेट हाई कट सेट करने के लिए होता है। timer इसमें इनबिल्ट होता है।
और ये देखिए केवल सिंपल timer है। अगर हमें इस सर्किट के साथ में या फिर किसी भी तरह के सर्किट के साथ में timer यूज़ करना होता है तो हम ये timer यूज़ करते हैं। इसमें कोई हाई कट या फिर लो कट नहीं होता, ये एक सिंपल timer होता है। अब बात करते हैं दोस्तों इस सर्किट के बारे में। ये सर्किट शायद आपने देखा हो, ये autocut या फिर manual voltage stabilizer में यूज़ होने वाला सर्किट है। सबसे कॉमन सर्किट यही है। इसे हम automatic voltage stabilizer में यूज़ कर सकते हैं। अगर मान लीजिए हम 5 स्टेप stabilizer में यूज़ कर रहे हैं तो हमें 3 सर्किट यूज़ करना पड़ेंगे, 3 स्टेप में यूज़ कर रहे हैं तो हमें 2 सर्किट यूज़ करना पड़ेंगे, 7 स्टेप में यूज़ कर रहे हैं तो हमें इस तरह के 4 सर्किट यूज़ करना पड़ेंगे। इसमें एक सिंपल ये कट सर्किट होता है और इसमें हमें एक ट्रिगर ट्रांसफार्मर की जरूरत पड़ती है और autocut stabilizer में हम इसे प्रीसेट से इसके कट सेट कर देते हैं, उतने में वो कट हो जाता है। वोल्टेज कम होने पर हमारी रिले ऑफ हो जाती है। तो इस तरह से ये सर्किट हमारा वर्क करता है। तो दोस्तों उम्मीद है आप अच्छे से समझ गए होंगे इन सर्किट्स के बारे में कैसे काम करते हैं। जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में हम ये सर्किट आपको stabilizer में लगाकर चलाकर बताएंगे, प्रैक्टिकल वीडियो करके बताएंगे। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और बाकी नेक्स्ट वीडियो में आप हमसे क्या चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि नेक्स्ट वीडियो हमारा कैसा होना चाहिए। और अगर आप ये सर्किट खरीदना चाहते हैं तो ये सारे सर्किट हमारे पास अवेलेबल हैं। आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट करके आप सर्किट खरीद भी सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।